नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का। दोस्तों HSSC की एक भर्ती की आज भी कोर्ट में सुनवाई हुई है। फिर से लगा करारा झटका, एक बार फिर इतनी लंबी डेट मिली। बहुत सारे साथी इंतज़ार कर रहे थे कि आज कुछ ना कुछ अच्छा देखने को मिलेगा। कोर्ट के अंदर सुनवाई हुई है, क्या अपडेट आई है, क्या हुआ आगे, यदि आप कंप्लीट डिटेल जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। इससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें। और यदि आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक से या फिर सर्च कर सकते हैं target of government job with RK, हमारे साथ जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों शुरू कर लेते हैं आज की वीडियो। आपको बताना चाहूँगा जो HSSC की टीचर की भर्ती निकली हुई है अभी, तो उसकी सुनवाई थी आज यानी कि 12 सितंबर को। और बहुत सारे साथियों को लग रहा था कि इसमें हमें कुछ पॉजिटिव रिस्पांस मिल जाएगा। केस किस चीज़ से किया हुआ है, जो प्राइवेट एक्सपीरियंस है उसको एलिजिबल नहीं मान रखा है HSSC ने, इसको मान नहीं रखा है, तो उससे रिलेटेड केस किया गया है कि क्यों नहीं मान रहे हो आप। तो इसके रिलेटेड जो HSSC है इसने देखो क्या किया है, HSSC ने अपना जो अपील करनी होती है वो फाइल ही नहीं की, यानी कि अपील दर्ज ही नहीं की है। और सुनने में ही आ रहा है कि वहाँ पे जो हरियाणा के एडवोकेट साहब हैं वो गए थे HSSC की तरफ से, तो उन्होंने चालीस दिन का समय मांगा है कि हमें कम से कम चालीस दिन का समय दिया जाए अपील दायर करने के लिए, क्योंकि इससे रिलेटेड भर्तियों से रिलेटेड जो अपील दायर करने वाले हैं वो अभी फ़िलहाल छुट्टी पे है। तो इस वजह से अब अगली सुनवाई की डेट है वो 19 अक्टूबर दे दी गई है। यानी कि अब जो साथी ये सोच रहे थे कि हमें बहुत जल्दी रिजल्ट देखने को मिल जाएगा, तो इस उनको अभी 19 अक्टूबर तक और इंतज़ार करना पड़ेगा। और इससे पहले सुनवाई 22 अगस्त को हुई थी, अगर उस टाइम स्टे नहीं लगती तो शायद अब तक रिजल्ट भी आ जाते। और अब बहुत सारे साथी वेट कर रहे थे, अगर आज ये सुनवाई हो जाती और केस क्लियर हो जाता तो हफ्ते दस दिन में ये रिजल्ट आ सकता था। अब 19 अक्टूबर के बाद ही आपका रिजल्ट देखने को मिलेगा। बाकी जहाँ तक लग रहा है ये चीज़ें सब इलेक्शन की वजह से आगे टाली जा रही है। आपकी इसके बारे में जो भी राय हो कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।